हेलो दोस्तों, Aao Kare Tayari में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो है इसमें हम करने जा रहे हैं mppscprelims के लिए टेस्ट सीरीज़। ये mppsc जो प्रीलिम्स एग्जाम है ये अप्रैल में एग्जाम होने वाला है। इसके लिए हम टेस्ट पेपर स्टार्ट कर रहे हैं और आज जिस टेस्ट को हम डिस्कस करने वाले हैं वो है चेतन मीणा इंस्टीट्यूट का टेस्ट। तो ये फर्स्ट टेस्ट है इसका और ये टेस्ट हुआ था 4 फरवरी को ये टेस्ट हुआ था। और दोस्तों ये जो है ये हिस्ट्री का टेस्ट है, ये जो है ये हिस्ट्री का टेस्ट है। इसमें टोटल हिस्ट्री के 100 क्वेश्चन दिए हुए हैं। तो इस पे आज हम यहाँ पे इसका पूर्ण एनालिसिस करेंगे। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगेगी, पसंद आएगी तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, मेरे वीडियोस को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको अपने फ्रेंड्स लोगों में शेयर करिएगा। तो चलिए फिर प्रश्नों को देखना हम स्टार्ट करते हैं। इसका क्वेश्चन फर्स्ट है, दिए गए निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और बताना है कि कौन सा कथन जो है वो सत्य है। तो पहला कथन है यहाँ पे कि देवनागरी जो लिपि होती है वो बाएँ से दाएँ लिखी जाती है। मतलब ये जो देवनागरी स्क्रिप्ट होता है ये लेफ्ट टू राइट लिखा जाता है। तो देखिए ये बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। क्यों? क्योंकि जो अभी हम हिंदी हमारी जो है वो देवनागरी लिपि से ही बनी हुई है, तो इसमें हम कैसे लिखते हैं, तो लेफ्ट से राइट लिखते हैं, जैसे इधर से इधर लिखना चालू करते हैं। तो इस वजह से ये स्टेटमेंट करेक्ट हो गया। सेकेंड है, देवनागरी लिपि का जो विकास है वो अरामाइक लिपि से हुआ है। तो देखिए ये गलत स्टेटमेंट हो गया। क्यों? क्योंकि जो देवनागरी लिपि है ना, इसका विकास अरामाइक लिपि से नहीं हुआ है बल्कि ब्राह्मी लिपि से हुआ है। तो ये ध्यान रखिएगा, देवनागरी जो लिपि है इसका विकास जो है वो ब्राह्मी लिपि से हुआ है, ना कि अरामाइक लिपि से। तो यहाँ पे सेकंड गलत हो गया, केवल एक कथन सही है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा इसका सही जवाब। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड। ऋग्वेद में प्रथम सूक्त प्रायः किस देवता को समर्पित है? तो ऋग्वेद में प्रथम सूक्त किस देवता को समर्पित है? तो जो प्रथम सूक्त है ऋग्वेद का वो समर्पित है अग्नि को। इसका सही जवाब ए हो जाएगा, अग्नि को समर्पित है। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा ऋग्वेद से संबंधित और भी प्रश्नों पे चर्चा कर लेते हैं, किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए जो ऋग्वेद है, टोटल पहले चीज तो याद रखिएगा, ऋग्वेद में कितने मंडल हैं, तो ऋग्वेद में टोटल 10 मंडल हैं। कितने सूक्त हैं तो ये भी ध्यान रखिएगा, 1028 जो है इसमें सूक्त हैं। और इसमें जो 2 से 7 तक का मंडल है, ऋग्वेद का जो 2 से 7 तक का मंडल है उसको वंश मंडल के नाम से जाना जाता है, उसको वंश मंडल के नाम से जाना जाता है। और इम्पोर्टेंट चीज है कि ऋग्वेद में जो है वो 10 राग युद्ध का वर्णन मिलता है, 10 राग युद्ध का वर्णन मिलता है। और ये 10 राग युद्ध का जो वर्णन मिलता है वो कौन से मंडल में मिलता है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, वो 7वें मंडल में हमें जो है वो 10 राग युद्ध का वर्णन मिलता है। और जो ऋग्वेद का 9वां मंडल है, जो 9वां मंडल है वो किसको समर्पित है, तो ये भी ध्यान रखिएगा, वो जो है वो सोम को समर्पित है, सोम देवता को समर्पित है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है ऋग्वेद में, आ, जो शूद्र की चर्चा हुई है, जो शूद्र शब्द आया, जो शूद्र की चर्चा हुई है, तो ऋग्वेद का जो 10वां मंडल है, 10वें मंडल के पुरुष सूक्त में, ये ध्यान रखिएगा, 10वें मंडल के जो है वो पुरुष सूक्त में हमें जो है वो शूद्र की चर्चा मिलती है। और इसमें जो है सर्वाधिक जिस देवता का नाम लिया गया है वो है इंद्र। इंद्र सबसे शक्तिशाली देवता है ऋग्वेद के। इंद्र जो है ये सर्वाधिक लोकप्रिय देवता है इंद्र, ये भी ध्यान रखिएगा। और जो ऋग्वेद में जो ऋषि होता है उसको क्या कहा जाता है, तो उसको जो है वो होता कहा जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा। ये कुछ ऋग्वेद से संबंधित बातें थी जो आपको याद रखनी थी, कहीं ना कहीं इनको क्वेश्चन में देखने के लिए ये मिल जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्न को सही सुमेलित करें। यहाँ पे सुमेल करना है। तो ऋग्वेद, ऋग्वेद में किसकी बात किया गया है, तो देखिए ऋग्वेद में जो है वो स्रोत और प्रार्थनाएं हैं, चार से मैच कर देंगे। यजुर्वेद में क्या है, देखिए यजुर्वेद में स्रोत और कर्मकांडों की बात किया गया है। सामवेद में क्या है, सामवेद में जो है वो संगीत में स्रोत है। और अथर्ववेद में क्या है, तो तंत्र मंत्र और वशीकरण की बात जो है वो अथर्ववेद में आती है। तो इसका अगर हम देखेंगे सही मैच तो चार दो एक तीन होगा। देख लेते हैं ऑप्शन में कहाँ पे है चार दो एक तीन, चार दो एक तीन इसका जो है वो सही मैच होगा। तो ए इसका जो है वो सही जवाब होगा। यहाँ पे देखने को मिल रहा है चार दो एक तीन इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में कौन एक सुमेलित नहीं है। यहाँ पे बताना है कौन जो है वो सुमेलित नहीं है। यहाँ पे कुछ चीनी यात्री दिए हैं और उनका आगमन का क्रम दिया हुआ है। तो देखिए फाहियान, फाहियान कब आया था, तो देखिए फाहियान जो आया था ये गुप्त काल में आया था। पहली चीज तो ये ध्यान रखिएगा, फाहियान जो है ये गुप्त काल में आता है और किसके समय में आता है तो ये भी ध्यान रखिएगा, ये चंद्रगुप्त सेकंड के समय में ये भारत आता है, इसके शासनकाल में जो पांचवी शताब्दी में है। तो ये जो है ये बिल्कुल सही सुमेलित है। पांचवी शताब्दी 375 से लेकर 415 के बीच में आता है, गुप्त काल रहता है उसमें। और शासक कौन रहता है तो चंद्रगुप्त द्वितीय रहता है। और एक इंपॉर्टेंट चीज और है, फाहियान की जो प्रसिद्ध रचना है उसको फो क्यों की कहा जाता है, वो भी ध्यान रखिएगा, फो क्यों की, इसकी जो है ये प्रसिद्ध रचना है। देखिए सुंगयून, सुंगयून कब आया है, तो सुंगयून जो है वो 518 में आया है, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। वेनसांग कब आया है, देखिए वेनसांग जो है वो छह सौ उनतीस में आया है, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। और जब वेनसांग भारत में आया था उस समय किसका शासनकाल था, तो ये भी ध्यान रखिएगा, उस समय जो है हर्षवर्धन, हर्षवर्धन का शासनकाल था। और वेनसांग को जो है वो यात्रियों का राजकुमार भी कहा जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा, यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है वेनसांग को। और इत्सिंग, देखिए जो इत्सिंग आया था वो 1105 में नहीं आया था, ये गलत है। इत्सिंग जो आया था वो 671 से लेकर के बहत्तर इसी के बीच में आया था। तो इस प्रकार कौन सुमेलित नहीं है, तो डी वाला इसका सही जवाब होगा, डी जो है वो सही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, question number five. Five number question है, उत्तर वैदिक काल में निम्नलिखित में से किनको आर्य संस्कृति का धुर समझा जाता था? उत्तर वैदिक काल में किसको आर्य संस्कृति का धुर समझा जाता था? देखिए जो उत्तर वैदिक काल में आर्य संस्कृति का धुर समझा जाता था वो समझा जाता था कौशल और विदेह को। इसका जो सही जवाब होगा वो बी हो जाएगा, कौशल और विदेह को समझा जाता था। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न को सही सुमेलित करना है और सही उत्तर का चयन करना है। तो देखिए यहाँ पे जो है ना ये महात्मा बुद्ध से संबंधित संकेत हैं और बताना है, इसको सही मैच करते हैं हम। तो जो जन्म है, तो जन्म का संकेत महात्मा बुद्ध का किससे मिलता है? तो ये कमल से मिलता है, इसको चार से मैच कर देंगे। और प्रथम प्रवचन कहाँ पे दिया था महात्मा बुद्ध ने? ये सारनाथ वाराणसी में दिया था, जिसको धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है, तो दो से मैच कर देंगे। महाबोधि, महाबोधि कहाँ पे है? तो ये बोधि वृक्ष, जहाँ पे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ये पीपल का वृक्ष था, ये भी ध्यान रखिएगा, एक बार एग्जाम में पूछा है। तो ये पीपल का वृक्ष था, महाबोधि वृक्ष। और त्याग, त्याग को किससे बता हम लोग दिखाते हैं? तो जो इन्होंने गृह त्याग किया था उसको घोड़े से दिखाया जाता है, घोड़ा संकेत है इनके गृह त्याग का। तो इस प्रकार अगर हम मैच करेंगे तो देखते हैं हम लोग इनका मैच जो हो गया वो चार हो गया, दो हो गया, एक हो गया, तीन हो गया। तो आंसर में देखते हैं चार दो एक तीन कहाँ पे है, तो डी इसका सही जवाब हो जाएगा, चार दो एक तीन, डी इसका जो है वो सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, सुमेलित कीजिए। यहाँ पे सुमेलित करना है, प्रथम संगीति है और उसके अध्यक्ष दिए हुए हैं। तो यहाँ पे बौद्ध संगीतियां हैं, टोटल बौद्ध संगीतियां चार हुई थी। तो ये जो प्रथम बौद्ध संगीति है हुई थी ये कब हुआ था, इसको देख लेते हैं थोड़ा डिटेल। तो ये जो प्रथम बौद्ध संगीति हुआ था वो चार सौ तिरालीस बीसी, चार सौ तिरालीस ईसा पूर्व में हुआ था। और ये कहाँ पे हुआ था, तो ये भी ध्यान रखिएगा, ये हुआ था राजगृह में, ये राजगृह में हुआ था। और उस समय शासक कौन था, तो उस समय जो शासक था वो था अजातशत्रु, ये ध्यान रखिएगा, अजातशत्रु के समय जो है ये हुआ था। और अध्यक्षता किसने किया था, तो प्रथम बौद्ध संगीति की जो अध्यक्षता किया था वो महाकश्यप ने किया था, बिल्कुल करेक्ट है ये। देखिए द्वितीय बौद्ध संगीति हुई थी, द्वितीय बौद्ध संगीति जो हुई थी वो तीन सौ तिरासी, तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था और इसके जो अध्यक्षता किया था वो सबा कामी ने किया था। और देख लेते हैं ये कहाँ पे हुआ था द्वितीय बौद्ध संगीति, तो ये वैशाली में हुआ था, ये ध्यान रखिएगा स्थान, स्थान जो है वो वैशाली में हुआ था। शासक कौन था उस समय, तो उस समय जो शासक था वो कालाशोक था, शासक जो था वो काला शोक था, कालाशोक के समय में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे, तो सब कामी थे। तृतीय जो बौद्ध संगीति हुई थी ये दो सौ पचपन, दो सौ पचपन ईसा पूर्व में हुआ था। और कहाँ इसके अध्यक्षता किसने किया था, तो मोगलीपुत्र ने इसकी अध्यक्षता किया था। और कहाँ पे ये आयोजित किया गया था, तो ये पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र में इसका आयोजन किया गया था। और किसके शासनकाल में, तो ये भी ध्यान रखिएगा, जो ये है अशोक के शासनकाल में आयोजित किया गया था। चतुर्थ बौद्ध संगीति जो हुआ था वो प्रथम ईस्वी में हुआ था, प्रथम ईस्वी में हुआ था। और इसकी जो अध्यक्षता किया था वो किसने किया था, तो वसुमित्र इसके अध्यक्ष थे। इसमें एक उपाध्यक्ष भी थे, ये भी ध्यान रखिएगा, इसमें जो है एक उपाध्यक्ष भी थे, उनका क्या नाम था, तो अश्वघोष। अश्वघोष जो थे ये चतुर्थ बौद्ध संगीति के उपाध्यक्ष थे। और इसका स्थान तो ये हुआ था कुंडलवन कश्मीर में, ये कुंडलवन कश्मीर में हुआ था। और उस समय शासक कौन था, तो उस समय शासक जो था वो कनिष्क था। तो ये इससे संबंधित थोड़ा डिटेल था, देख लीजिएगा आप लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि सभी मैच हैं करेक्टली, तो वन टू थ्री फोर इसका सही जवाब होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा ए, इसका सही जवाब one two three four. Next हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से किस मौर्य स्तंभ के शीर्ष पर सिंह की आकृति है। तो कौन सा मौर्य स्तंभ है जिसपे, जिसके शीर्ष पे जो है वो सिंह आकृति है? तो देखिए इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा सभी। क्यों? क्योंकि देखिए सारनाथ स्तंभ पे भी है, सांची के स्तूप पे भी है, कोल्हुआ स्तंभ पे भी है, लौर्य नंदनगढ़ स्तंभ पे भी है। इसका जो सही जवाब होगा वो डी हो जाएगा। इन सभी पे जो है इनके स्तंभ पे सिंह आकृति है। देखिए जो सारनाथ का स्तंभ है ये कहाँ पे है? तो ये उत्तर प्रदेश में है। सांची का स्तूप कहाँ पे है? तो सांची का स्तूप ये मध्य प्रदेश में है। कोल्हुआ जो स्तंभ है ये कहाँ पे है? तो कोल्हुआ स्तंभ जो है ये बिहार में है, ये बिहार में है। और लौरिया नंदनगढ़ स्तंभ कहाँ पे? तो ये भी जो है ये बिहार में है, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु जो चाणक्य है वो निम्नलिखित में से किस विद्या केंद्र से संबंधित था? देखिए चंद्रगुप्त जो मौर्य हैं ये मौर्य वंश के संस्थापक हैं, मौर्य वंश के संस्थापक है चंद्रगुप्त मौर्य, और इन्होंने जो है चाणक्य की सहायता से ही मौर्य वंश की स्थापना किया था। तो चाणक्य जो थे वो मतलब कौन से विद्या केंद्र से ये संबंधित थे? तो देखिए ये थे तक्षशिला से संबंधित। इसका जो सही जवाब होगा वो ये हो जाएगा, ये तक्ष-, तक्षशिला से संबंधित थे। और देखिए जो चाणक्य की प्रमुख रचना है वो भी ध्यान रखिएगा, वो है अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र जो है इनकी प्रमुख रचना है। अर्थशास्त्र ये देखिए ये अर्थ से संबंधित पुस्तक नहीं है, ध्यान रखिएगा, ये बल्कि ये प्रशासन से संबंधित पुस्तक है, ये प्रशासन से संबंधित पुस्तक है अर्थशास्त्र। और इसी अर्थशास्त्र से जो है ये मौर्य वंश की जानकारी भी प्राप्त होती है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ हुआ था। तो हमें बताना है पशुपालन का प्रारंभ कब से माना जाता है। देखिए जो पशुपालन का प्रारंभ माना जाता है वो माना जाता है मध्य पाषाण काल से। इसका सही जवाब जो है वो डी हो जाएगा। मध्य पाषाण काल से ही जो है पशुपालन का प्रारंभ माना जाता है। और जो पशुपालन के हमें साक्ष्य मिलते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसके साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? तो एक तो इसका मिलता है आदमगढ़, आदमगढ़ मध्य प्रदेश से पशुपालन के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। और दूसरा हमें मिलता है बागोर। ये दो जगह से जो है हमें पशुपालन के साक्ष्य मिलते हैं। बागोर कहाँ पे है? तो ये राजस्थान में है लोकेटेड बागोर, वहां से जो है आदमगढ़ और बागोर, यहाँ से हमें पशुपालन के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। और पशुपालन किस काल की घटना है? तो मध्य पाषाण काल की ये घटना है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन है ग्यारह नंबर क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है। देखिए जो सिंधु घाटी सभ्यता जिसको हम लोग हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं, इसको हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। और हड़प्पा सभ्यता कई सभ्यता थी, ये भी थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो ये कांस्य युगीन सभ्यता थी, ये जो है कांस्य युगीन सभ्यता थी हड़प्पा सभ्यता। और इसकी खोज कब हुआ था? तो इसकी खोज हुआ था ये 1921 में, जो आ, सर जॉन मार्शल थे, इनके निर्देशन में हुआ था आ, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज। तो ये किस वजह से ये प्रसिद्ध थी, किस इनकी इसकी विशेषताएं क्या थी, मेनली यहाँ पे विशेषता देखना है। देखिए ये अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध थी, बिल्कुल करेक्ट है, नगर नियोजन के लिए जानी जाती थी। और जो मोहन जोधड़ो और हड़प्पा, ये दो बड़े स्थल थे सिंधु घाटी सभ्यता के, मोहन मोहनजोदड़ो और हड़प्पा, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। और अपने कृषि संबंधी कार्य के लिए भी ये प्रसिद्ध थी, तो बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पे जो है हमें सूती का साक्ष्य मिलता है, सूती कपड़े का कि यहाँ पे होता था, कृषि संबंधित चीजें भी होती थी। और अपने उद्योगों के लिए भी ये जो हड़प्पा सभ्यता थी ये बिल्कुल प्रसिद्ध थी। तो यहाँ पे देखिए चारों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो डी हो जाएगा। इसका सही जवाब उपयुक्त सभी, सभी जो हैं वो हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित हैं। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन है बारह नंबर क्वेश्चन, ऋग्वेद संहिता का, ऋग्वेद संहिता का नौवां मंडल पूर्णतः किसको समर्पित है? देखिए अभी हमने पीछे डिस्कस किया था कि जो नौवां मंडल है वो किसको समर्पित है, तो नौवां मंडल जो है वो सोम देवता को समर्पित है, सोम, और इस पेपर नामांकित देवता के लिए है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो डी हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन है तेरह नंबर क्वेश्चन, संसार अस्थिर और क्षणिक है, निम्न में से किस संबंध में? देखिए जो संसार है वो अस्थिर है और क्षणिक है, अर्थात संसार में जो भी चीजें हैं वो क्षणिक हैं, वो हर क्षण उसमें परिवर्तन हो रहा है, परिवर्तनशील है। तो ये प्रसिद्ध जो स्टेटमेंट है वो बौद्ध लोगों का है, इस बौद्ध की फिलोसफी थी, तो इसका जो सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा, बौद्ध से संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, कलिका पुराण किस धर्म से संबंधित है? देखिए जो कलिका पुराण ये एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, प्रीवियस पेपर में आया हुआ है। तो कलिका पुराण का जो संबंध है वो शाक्त से संबंधित है, शाक्त धर्म से संबंधित है। इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा बीस का जो है वो सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन पंद्रह नंबर क्वेश्चन, तमसो मा ज्योतिर्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय कथन मूलतः है, तो ये बताना है कौन से उपनिषद से है तमसो मा ज्योतिर्गमय। देखिए जो तमसो मा ज्योतिर्गमय है ना, ये बृहदारण्यक उपनिषद में इसकी आ, बात की गई है। तो यहाँ पे देखिए बृहदारण्यक नहीं उपनिषद, इसका जो सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा। तमसो मा ज्योतिर्गमय जो है उपनिषद से लिया गया है, और उपनिषद में भी किस उपनिषद से, तो ये ध्यान रखिएगा बृहदा, बृहदारण्यक उपनिषद से जो है ये लिया गया है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी नंबर क्वेश्चन, अंकोर वाट मंदिर समूह किस देश में स्थित है? देखिए जो अंकोर वाट मंदिर समूह है ये किस देश में स्थित है, तो ये जो है वो कंबोडिया में। इसका जो सही जवाब होगा वो डी हो जाएगा, कंबोडिया में अंकोर वाट मंदिर है। और इसके संबंधित कुछ जानकारी देख लेते हैं। देखिए जो अंकोर वाट मंदिर है ये इसको बनवाया किसने था, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये राजा सूर्यवर्मन, राजा सूर्यवर्मन द्वितीय के शासनकाल में ये बना था। ये बारहवीं शताब्दी के जो है वो मंदिर हैं और ये हिंदू मंदिरों की बहुत बड़ी श्रृंखला है। और ये किसके मंदिर हैं तो भी ध्यान रखिएगा, ये भगवान विष्णु को समर्पित है ये मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, निम्नलिखित वंशों ने किस क्रम में दिल्ली पर शासन किया था? तो हमें बताना है किस क्रम में जो है दिल्ली पर शासन किया है जो वंश हैं। तो हम लोग देखते हैं जो दिल्ली सल्तनत है उसमें सबसे पहले तो स्थापना जो है वो गुलाम वंश करता है। तो सबसे पहले गुलाम वंश स्थापना करता है और गुलाम वंश शासन करता है बारह सौ छह से लेकर के बारह सौ नब्बे तक। बारह सौ छह से लेकर बारह सौ नब्बे तक जो है वो गुलाम वंश शासन करता है। गुलाम वंश के बाद जो है वो खिलजी वंश आता है और खिलजी वंश शासन करता है बारह सौ नब्बे से लेकर के तेरह सौ बीस तक। और खिलजी वंश के बाद से आता है तुगलक।
खिलजी वंश के बाद से जो है वो तुगलक वंश शासन करता है। और तुगलक वंश कब से कब तक करता है? तुगलक वंश करता है 1320 से लेकर के 1412 ईस्वी तक तुगलक वंश शासन करता है। और तुगलक वंश के बाद फिर आते हैं सैयद, और सैयद शासन करते हैं 1414 से लेकर के चौदह सौ इक्यावन तक जो है सैयद करते हैं। और सबसे लास्ट में आते हैं लोदी, लोदी करते हैं चौदह सौ इक्यावन से लेकर के 1526। और 1526 में क्या होता है, इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच युद्ध होता है और 1526 से ही जो है वो मुगल की स्थापना हो जाती है। तो यहाँ पे हम देखते हैं क्रम से लगाएंगे तो सबसे पहले यहाँ पे आया चार, उसके बाद से आया खिलजी एक, फिर यहाँ पे तीन, फिर दो, तो चार एक तीन दो इसका जो है सही जवाब होगा। तो डी जो है होगा इसका यहाँ पे सही जवाब होगा चार एक तीन दो, डी इसका जो है वो सही जवाब हो जाएगा। और एक चीज और पूछी जाती है इन्हीं शासन वंशों के क्रम में कि सबसे अधिक तक शासन किसने किया, तो सबसे ज्यादा शासन किया है वो तुगलक ने किया है। तुगलक जो है वो सर्वाधिक शासन किए हैं। और सबसे कम किसने किया है, तो खिलजी जो है वो सबसे कम शासन किए हैं, ये भी ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। जब राजा वोडियार ने मैसूर राज्य की स्थापना की तब विजयनगर साम्राज्य का शासक कौन था? देखिए जो मैसूर राज्य है इसकी स्थापना किसने किया था, राजा वोडियार ने किया था। और उस समय जो विजयनगर साम्राज्य था उसका शासक कौन था, तो उसका शासक जो उस समय था वो वेंकट द्वितीय था। इसका सही जवाब जो है वो डी हो जाएगा। वेंकट द्वितीय के शासनकाल में जो है वो राजा वोडियार ने मैसूर राज्य की स्थापना किया था। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं 19 नंबर क्वेश्चन। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में समझाया है। देखिए हमने पीछे देखा था कौटिल्य की पुस्तक थी अर्थशास्त्र, कौटिल्य की सहायता से ही चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है वो मौर्य वंश की स्थापना किया था। और जिनकी प्रसिद्ध पुस्तक है अर्थशास्त्र, इसमें बताया गया है किसके बारे में बात किया गया है। देखिए इसमें जो बात किया गया है वो किया गया है कि एक अच्छा शासन का संगठन किस प्रकार किया जाए, इसी की बात इसमें किया गया है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा, इसका सही जवाब 19 का। और देखिए जो अर्थशास्त्र है ना, पहली चीज तो अर्थशास्त्र में ये भी पूछा जाता है अर्थशास्त्र जो है वो किस भाषा में, तो ये भी ध्यान रखिएगा अर्थशास्त्र जो है वो संस्कृत भाषा में लिखा हुआ ग्रंथ है ये। और इसमें कितने अधिकरण हैं, तो इसमें जो है वो 15 अधिकरण है, ये भी ध्यान रखिएगा। इसमें जो है वो टोटल 15 अधिकरण है। और इसमें जो एक से लेके पांच अधिकरण तक है, एक से लेके पांच तक का जो है इसमें जो है प्रशासन से संबंधित जो आंतरिक प्रशासन है उससे संबंधित बातें की गई है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 20। अकबर के शासनकाल के इतिहास से संबंधित विवरण निम्नलिखित में से किस पुस्तक में मिलता है? तो अकबर के शासनकाल के लिए पूछ रहा है, अगर अकबर के शासनकाल की हमें इतिहास से संबंधित जानकारी प्राप्त करनी है तो वो हमें किस पुस्तक में मिलेगा? तो वो हमें मिलता है अकबरनामा में। इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा बी, इसका सही जवाब अकबरनामा में मिलता है। और अकबरनामा किसने लिखा है तो ये भी इंपॉर्टेंट है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। अकबरनामा जो है ये अबुल फजल ने लिखा है, ये जो है वो अबुल फजल की पुस्तक है अकबरनामा, इसी में जो है अकबर के शासन की जानकारी मिलती है। तबकात ए अकबरी, देखिए जो तबकात ए अकबरी है ये भी मुगल से संबंधित पुस्तक है और इसको किसने लिखा है, तो इसको ख्वाजा निजामुद्दीन अहमद ने लिखा है। ख्वाजा निजामुद्दीन ख्वाजा निजामुद्दीन अहमद के द्वारा ये लिखी हुई पुस्तक है। और तारीख अल्फी, देखिए तारीख अल्फी जो है इसको भी मुल्ला दाऊद ने लिखा है, इसको जो है वो मुल्ला दाऊद ने लिखा है और ये भी जो है ये मुगल से संबंधित पुस्तक है। और डी है यहाँ पे पुस्तक मज्म उल बहरीन, देखिए जो मज्म उल बहरीन है ये किसने लिखा है, तो ये जो है ये दारा शिकोह ने लिखा है और ये भी जो है ये मुगल से संबंधित पुस्तक है। तो चारों ही पुस्तक जो है वो मुगलों से संबंधित है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन जो है वो सही है, सत्य कथन बताना है। तो पहला है कि जगन्नाथ मूलतः एक स्थानीय देवता थे जिन्हें आगे चलकर विष्णु का रूप मान लिया गया। तो देखिए ये बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। जगन्नाथ जो है वो मूलतः एक स्थानीय देवता थे जिन्हें आगे चलकर इनको विष्णु के रूप में मान लिया गया, जिनकी पूजा होती है आज भी। ये कहाँ पे है, तो ये उड़ीसा में, उड़ीसा में जो जगन्नाथपुरी है इन्हीं के नाम पे बसा हुआ वो शहर है और आज भी यहाँ पे जो है वो रथ यात्रा निकलती है। और सेकंड है कि आज भी जगन्नाथ की काष्ठ प्रतिमा स्थानीय जनजातीय लोगों द्वारा बनाई जाती थी। ये भी बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि जो जगन्नाथ है या जगन्नाथ की जो मूर्ति है ये एक विशेष प्रकार की काष्ठ होता है, उसी काष्ठ से बनाई हुई ये प्रतिमा होती है जिसको वहाँ की एक ट्राइब्स के द्वारा ये बनाया जाता है। और आज भी कहा जाता है कि ये जो जगन्नाथ हैं इनको जो है जो उनका हृदय है वो हृदय जो है वो ट्रांसप्लांट किया जाता है। तो जब रथ यात्रा निकलती है तो उसी दौरान जो है ये किया जाता है, ये सारी चीजें। ये जगन्नाथ से संबंधित है और ये मंदिर कहाँ पे है, तो उड़ीसा में, ये भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे जो है ये दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा सी, इसका सही जवाब हो जाएगा। तो बोथ वन एंड टू जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित में से वैदिक साहित्य का सही क्रम, यहाँ पे क्रम बताना है वैदिक साहित्य का कौन सा क्रम है। तो देखिए यहाँ पे जो इसका सही क्रम होगा वो हो जाएगा सबसे पहले वैदिक संहिताएं हैं, फिर ब्राह्मण है, फिर अरण्यक है, फिर उपनिषद है। तो बीस का जो होगा वो सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, भारत में शक आधिपत्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो देखिए शकों से संबंधित है, शकों के संबंधित बताना है। देखिए पहला है कि शकों द्वारा स्थापित पांच शाखाओं में दूसरी शाखा मथुरा में बसी जिसकी राजधानी तक्षशिला थी। देखिए शकों ने जो है वो टोटल पांच शाखाएं स्थापित किया था भारत में। आ, ये भारत और अफगानिस्तान दोनों एरियो में था। तो इसकी जो दूसरी शाखा थी वो मथुरा में तो थी, परंतु इसकी जो राजधानी थी वो तक्षशिला नहीं थी, ये गलत है। क्यों? क्योंकि तक्षशिला जो राजधानी थी ये पंजाब शाखा की थी, ये ध्यान रखिएगा। शकों की जो पंजाब शाखा थी उसकी राजधानी तक्षशिला थी, ना कि मथुरा की। तो पहला तो गलत हो गया। सेकंड यहाँ पे हम देखते हैं, सेकंड है सर्वाधिक जो प्रसिद्ध शासक था वो रुद्रदामन प्रथम था। तो बिल्कुल करेक्ट है, रुद्रदामन प्रथम जो है वो सर्वाधिक प्रसिद्ध शक शासक था। इसका जो शासनकाल है वो 130 से लेकर के 150 ईस्वी के बीच में जो है ये शकों का शासन है, जिसमें रुद्रदामन प्रथम का ये शासन था। और रुद्रदामन जो प्रथम है ये बहुत प्रसिद्ध हैं, क्यों? क्योंकि इन्होंने जो है सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार कराया था। ये भी ध्यान रखिएगा, ये बार बार पूछा जाता है। जो सुदर्शन झील था जिसका निर्माण तो मौर्य वंश में हुआ था, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में हुआ था, परंतु इसका जो जीर्णोद्धार करवाया था वो रुद्रदामन प्रथम ने करवाया था सुदर्शन झील का।
और थर्ड है इसमें कि भारत में संस्कृत भाषा में पहला अभिलेख रुद्रदामन ने जारी किया था, तो भी बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि जो रुद्रदामन था वो संस्कृत प्रेमी था और इसने जो अपना पहला अभिलेख छपवाया था वो संस्कृत भाषा में छपवाया था। तो यहाँ पे देखिए पहला गलत हो गया, दो और तीन सही है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो सी इसका सही जवाब हो जाएगा, टू एंड थ्री ओनली जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्वेश्चन चौबीस नंबर, निम्नलिखित में पंचायतन क्या है? देखिए पंचायतन, पंचायतन किससे संबंधित है? तो देखिए पंचायतन जो है ये एक मंदिर निर्माण शैली से, इसका जो सही जवाब होगा वो सी हो जाएगा। पंचायतन जो है वो एक मंदिर निर्माण शैली से संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन पच्चीस नंबर क्वेश्चन, महमूद गजनी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, बताना कौन सा कथन जो है वो सत्य नहीं है। ध्यान रखिएगा कौन सा कथन जो है वो सत्य नहीं है महमूद गजनी से संबंधित। देखिए महमूद गजनी जो है, पहली चीज तो देख लीजिएगा, महमूद गजनी जो है ना ये सुबुक्तगीन का पुत्र था, ये भी पूछा गया, तो ये भी देखिएगा ये जो है वो सुबुक्तगीन का पुत्र था ये, और ये भारत पे जो है वो सत्रह बार आक्रमण करता है, सत्रह बार जो है ये आक्रमण करता है भारत पर। और उसने जो है पहला स्टेटमेंट है कि उसने ग्यारह एक हजार पच्चीस ईस्वी में सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था। तो देखिए ये बिल्कुल करेक्ट है, क्यों? क्योंकि उसने जो है सोमनाथ मंदिर पे जो आक्रमण किया था वो एक हजार पच्चीस ईस्वी में किया था और सोमनाथ मंदिर लूट करके ले गया था। सेकेंड है कि वो भारत पर मुस्लिम शासन स्थापित करना चाहता था। देखिए ये गलत है। सो जो महमूद गजनी था ना, ये भारत में कोई भी मुस्लिम शासन स्थापित नहीं करना चाहता था। इसका उद्देश्य ही था कि भारत में बहुत ज्यादा सोना, धन, हीरे जवाहरात हैं, इसको लूटे और लूट करके वो अपने देश गजनी चला जाता था और वहां जाकर के अपनी जनता को टैक्स फ्री कर देता था। इसका भारत में कोई मुस्लिम शासन स्थापित करने का कोई उद्देश्य नहीं था। तो यहाँ पे सेकंड वाला जो है वो सही नहीं है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा ओनली टू जो है वो इनकरेक्ट है, तो दो इसका सही जवाब हो जाएगा। देखिए और थोड़ा सा महमूद गजनी के बारे में जानकारी ले लेते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए जो महमूद गजनी था, महमूद गजनी जो है इसका अंतिम आक्रमण पूछा जाता है, जो महमूद गजनी था इसका अंतिम आक्रमण, तो इसने अंतिम आक्रमण जो है वो जाटों के विरुद्ध किया था। तो ये जाटों के विरुद्ध किया था और कब किया था तो ये भी ध्यान रखिएगा, तो ये किया था एक हजार सत्ताईस में जाटों के विरुद्ध किया था। बाद में जो है जाटों के विरुद्ध जाते ही उसमें घायल हो जाता है और जाता है तो फिर इसकी जो है वो एक हजार तीस में जो है इसकी मृत्यु भी हो जाती है। और देखिए महमूद गजनी ही ऐसा प्रथम मतलब आ, कह सकते हैं कि रूलर था जिसने जो है सुल्तान की उपाधि धारण किया था। तो ये भी ध्यान रखिएगा जो सुल्तान की उपाधि है ये महमूद गजनी ने धारण किया था और मतलब धारण करने वाला प्रथम शासक था। सुल्तान की जो उपाधि धारण करने वाला जो प्रथम शासक था वो महमूद गजनी ही था। और इसके दरबारी कवि, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसके जो दरबारी कवि थे वो इम्पोर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। दरबारी कवि में कौन थे? तो अलबरूनी, अलबरूनी जिसे हमें भारत के बारे में जानकारी मिलती है, इसकी प्रसिद्ध पुस्तक क्या है आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अलबरूनी, फिरदौसी, फिरदौसी, ये सारे इसके जो दरबारी कवि थे। उतबी हो गया, उतबी और फारूखी, ये सभी जो हैं प्रसिद्ध जो दरबारी कवि थे ये महमूद गजनी से संबंधित थे। इसके साथ तो अलबरूनी भारत आया था, ये सभी भारत ही आए थे और इनसे जो है हमें भारत के बारे में भी जानकारी मिलती है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है 26 नंबर क्वेश्चन, जैन मुनि जिन प्रभा सूरी, जिन जैन मुनि जिन प्रभा सूरी किस सल्तनत कालीन शासन से संबंधित थे? देखिए जो जिन प्रभा सूरी थे किसके शासनकाल में रहते थे? तो ये मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में थे। इसका सही जवाब जो है वो भी हो जाएगा, मोहम्मद बिन तुगलक, तुगलक वंश का शासन था। और मोहम्मद बिन तुगलक के शासन में जो हमें जानकारी मिलती है वो मिलती है हमें रेहला, जो रेहला बुक है ये किसकी बुक है? तो ये भी ध्यान रखिएगा, ये इब्न बतूता, इब्न बतूता जो है वो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था। ये कहाँ का रहने वाला था? तो ये जो है वो मोरक्को का रहने वाला था, इसके शासनकाल में आया था। इसकी जो प्रसिद्ध पुस्तक है रेहला, इसी से हमें जो है जानकारी मिलती है। और देखिए मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में कुछ और भी चीजें हैं, जैसे यह प्रसिद्ध क्यों है? सबसे पहली चीज तो ये राजधानी परिवर्तन इसने किया था। इसने जो है वो राजधानी परिवर्तन किया था। राजधानी पहले कहाँ थी? तो पहले जो थी दिल्ली, दिल्ली से जो राजधानी ले गया था ये दौलताबाद लेकर के गया था, साउथ दिल्ली लेकर के गया था, सॉरी साउथ भारत में लेके गया था, दौलताबाद देवगिरी वहां पे लेके गया था, फिर राजधानी परिवर्तन किया था। उसके बाद इसने जो है वो सांकेतिक मुद्रा चालू किया था, सांकेतिक मुद्रा इसने प्रचलित किया था, सांकेतिक मुद्रा। और उसके बाद से जो है इसने जो है वो कृषि सुधार, जो कृषि सुधार या कृषि विकास के लिए इसने एक जो है वो संस्था बनाया था। उस संस्था का नाम था अमीर ए कोही, एक विभाग ही बना दिया था अमीर ए कोही। कृषि विकास के लिए इसने जो है एक अमीर ए कोही नामक विभाग की स्थापना भी किया था। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें थी मोहम्मद बिन तुगलक से संबंधित। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, दिल्ली स्थित मोती मस्जिद, दिल्ली स्थित मोती मस्जिद का निर्माण किस मुगल बादशाह ने करवाया था? देखिए जो दिल्ली स्थित मोती मस्जिद इसका निर्माण करवाया था औरंगजेब ने। इसका जो सही जवाब होगा वो बी हो जाएगा, औरंगजेब ने करवाया था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगल शासकों के गद्दी पर बैठने का सही कालक्रम कौन है? देखिए औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है, कब हो जाती है? तो 1707 ईस्वी में जो है वो औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद जो मुगल होते हैं वो कमजोर हो जाते हैं और देखते हैं उसी क्रम में जो है उत्तर मुगल में कौन कौन से जो है वो उसके बैठते हैं, शासन संभालते हैं। तो औरंगजेब की मृत्यु के बाद से सबसे पहले तो बैठता है बहादुर शाह प्रथम, फिर जहांदार शाह, फिर फर्रुख सियार, फिर शाह आलम द्वितीय। इसका जो सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन है 29 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से राख के साक्ष्य किस पुरापाषाणिक स्थल से प्राप्त हुए हैं? देखिए जो राख के साक्ष्य मिले हैं वो कहाँ से मिले हैं? तो जो राख का साक्ष्य मिला है कुरनूल गुफा से। इसका जो सही जवाब होगा वो बी हो जाएगा, कुरनूल गुफा से जो है वो राख के साक्ष्य मिले हैं, तो बी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, मगध के संदर्भ में लिखित कथनों पर विचार करना है। तो मगध जो 16 महाजनपद थे, 16 महा जो जनपद थे, 16 महाजनपदों में जो सबसे शक्तिशाली था वो मगध था। तो इसकी जो शक्तिशाली था उसका पीछे क्या रीजन है, मेनली ऑप्शन में जो दिया गया है यही है। तो पहला है कि गंगा और सोन नदियां मगध से होकर गुजरती थी, तो बिल्कुल करेक्ट है, गंगा और सोन नदियां जो है वो मगध से होकर गुजरती थी, जिससे वहां का यातायात सुविधा हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, ये सारी चीजें जो है वो बहुत आसान हो गई थी।
सेकेंड है, मगध का एक हिस्सा जंगलों से भरा था, तो बिल्कुल करेक्ट है ये भी। मगध का जो एक हिस्सा था वो जंगलों से भरा था। जंगलों से भरे होने की वजह से यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो है हाथियां बहुत ज्यादा मिली और इन्होंने अपनी सेना में हाथियों को शामिल किया। इसके अलावा जो है यहाँ की जो लकड़ियां थी, लकड़ियों से इन्होंने अपना महल और चीजें बनाना स्टार्ट किया। और थर्ड है कि इस क्षेत्र में लौह अयस्क की खदानें थी, बिल्कुल करेक्ट था। यहाँ पे जो है लौह अयस्क की खदानें थी जिससे जो है मगध के उत्कर्ष में बहुत बड़ा योगदान दिया। तो यहाँ पे तीनों ही स्टेटमेंट जो है वो मगध से संबंधित सही है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा डी, इसका सही जवाब वन टू एंड थ्री तीनों एक जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं question thirty one number question, गोत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हुआ था। देखिए जो गोत्र शब्द है इसका सर्वप्रथम प्रयोग हमें कहाँ पे देखने को मिलता है, तो ये मिलता है हमें ऋग्वेद में देखने को, इसलिए सही जवाब इसका जो है वो बी से हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं थर्टी टू नंबर क्वेश्चन, संगम साहित्य के किस महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना तोलक्का पियर ने किया है? तो तोलका पियर ने किस ग्रंथ की रचना किया है, संगम साहित्य से संबंधित लिटरेचर है, तो इसकी जो रचना किया है वो क्या है, तोलक्का पीएम ने। इसका सही जवाब डी हो जाएगा, तोलक्का पीएम ने किया है। देखिए शिल्पाधिकारम, शिल्पाधिकारम की रचना किसने किया है, तो इसकी रचना जो किया है इलंगो आदिगल ने किया है, ये भी ध्यान रखिएगा, इलंगो आदिगल, इलांगो आदिगल ने जो है वो शिल्पाधिकारम की रचना किया है। और इसमें जो है ये एक प्रेम कथा है, ये भी ध्यान रखिएगा, जो शिल्पाधिकारम है ये एक प्रेम कथा है। इसमें कोवलम और कन्नगी के बीच की जो है वो, कोवलम और जो एक कन्नगी के बीच की जो है ये प्रेम कथा का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं थर्टी टू नंबर क्वेश्चन, अकबर ने किसे कवि प्रिय की उपाधि से विभूषित किया था? तो कब कवि प्रिय की उपाधि किसको दिया था अकबर ने? तो ये दिया था राजा बीरबल को। इसका जो सही जवाब होगा वो सी हो जाएगा, राजा बीरबल को जो है वो कवि प्रिय की उपाधि दिया था। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग question thirty four number question, Aurangzeb ने जोधपुर के शासक जसवंत सिंह को सोलह सौ अंठावन ईस्वी में धर्मत के युद्ध में पराजित किया था। धर्मत किस राज्य में संबंधित है? देखिए जो धर्मत का युद्ध हुआ था ये औरंगजेब और जो जोधपुर के शासक थे जसवंत सिंह, इनके बीच में हुआ था। और ये स्थान कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये जो है ये मध्य प्रदेश में। इसका जो सही जवाब होगा वो भी हो जाएगा। धर्मत कहाँ पे है? तो धर्मत जो है वो मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग question thirty five number question, अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? तो यम और नचिकेता का जो हमें संवाद मिलता है वो मिलता है कठोपनिषद में। इसका जो सही जवाब होगा वो सी हो जाएगा, कठोपनिषद में मिलता है। देखिए हमने पीछे देखा था बृहदारण्यक उपनिषद में क्या था, तो तमसो मा ज्योतिर्गमय जो है वो बृहदारण्यक उपनिषद में था। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन है thirty six number question. Thirty six number question है, केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है। तो कौन सा स्तंभ है जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है? तो वो है जो है भाब्रू स्तंभ। इसका जो सही जवाब होगा वो डी हो जाएगा, भाब्रू स्तंभ में जो है वो अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, किस प्रकार की भूमि को अप्रहत कहा जाता था? तो अप्रहत किस प्रकार की भूमि को कहा जाता था? तो अप्रहत जो है वो बिना जोती हुई जो जंगली भूमि थी उसको अप्रहत कहा जाता था, इसलिए इसका जो सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं thirty eight number question. Thirty eight number question है, निम्नलिखित युगों में से कौन सा एक भारतीय षट दर्शन का भाग नहीं है? तो जो भारतीय षट दर्शन, इसमें टोटल छह दर्शन आते हैं। छह दर्शन कौन कौन से हैं? देखिए छह दर्शन में तो न्याय है, फिर न्याय है, वैशेषिक है, न्याय है, वैशेषिक है, सांख्य है, योग है, मीमांसा है और वेदांत है। ये जो है ये छह जो है ये भारतीय षट दर्शन के भाग हैं। तो इसमें देख लीजिए कौन नहीं है, तो यहाँ पे देखिए लोकायत और कापालिक ये जो है षट दर्शन के भाग नहीं, इसलिए इसका जो सही जवाब होगा वो सी हो जाएगा। मीमांसा वेदांत है, न्याय वैशेषिक है, सांख्य और योग है। लोकायत और कापालिक जो है वो षट दर्शन के भाग नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्वेश्चन थर्टी नाइन क्वेश्चन, यापनी किसका एक संप्रदाय था? यापनी जो है वो किसका एक संप्रदाय था? तो यापनी जो था वो संप्रदाय था जैन धर्म का। इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा बी, इसका सही जवाब हो जाएगा जैन धर्म का संप्रदाय था यापनी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं question forty number question. Forty number question है, कौन सा जो है वो सुमेलित नहीं है? तो ऋग्वेद, ऋग्वेद में क्या है? तो ऋग्वेद में देखिए यज्ञ विधियां नहीं है, ये तो गलत है। ऋग्वेद में क्या है? तो ऋग्वेद में जो है वो ऋचाओं का संग्रह है। ऋग्वेद में जो है वो ऋचाओं का संग्रह है, जैसे प्रार्थना, सूक्त, ये सारी चीजें लिखी हुई है ऋग्वेद में। यज्ञ विधियां जो है इससे संबंधित नहीं है, इसलिए जो सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा। ए वाला जो है वो सही सुमेलित नहीं है। यजुर्वेद में देवताओं की स्तुति की गई है, सामवेद में ज्ञान गान विद्या है, और जो अथर्ववेद है उसमें क्या है तो सो औषधि से संबंधित है अथर्ववेद। नेक्स्ट देखते हैं question forty one number question, Muhammad bin Tughlaq की निम्नलिखित योजनाओं को उनको कालक्रम में व्यवस्थित करना है। देखिए मोहम्मद बिन तुगलक तुगलक शासक से संबंधित है, अभी पीछे आया था ना तुगलक वंश कब से कब तक है, तुगलक कब से कब है आप कमेंट में बताइएगा। अभी पीछे मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है इसका शासन काल कब से है, थोड़ा रिवीजन भी करते रहिए साथ साथ में। और देखिए जो मोहम्मद बिन तुगलक है इसकी जो कुछ योजनाएं हैं जिसकी वजह से ये काफी फेलियर भी रहा है, इसकी कोई भी योजना जो है वो आ, सफल नहीं रही है। और तो देख लेते हैं इनकी योजनाओं का क्रम पूछा यहाँ पे, क्रम बताना है। तो सबसे पहले देखिए इसने क्या किया था, सबसे पहले इसने किया था कर में वृद्धि किया था, ये ध्यान रखिएगा। सबसे पहले जो इसने किया था वो कर में वृद्धि किया था। तो कर में वृद्धि कब किया था? तो तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में जो है इसने बहुत सारी योजनाएं प्रारंभ किया था। उन योजनाओं को पूरा करने के लिए इसने जो है दोआब कर में वृद्धि कर दिया था। उसके बाद से इसने किया था जो है राजधानी परिवर्तन। राजधानी परिवर्तन किया था। ये राजधानी परिवर्तन कब किया था? तो तेरह सौ सत्ताईस ईस्वी में जो है अपनी राजधानी परिवर्तन किया था। कहाँ से कहाँ तक? तो देखिए दिल्ली से लेकर के ये दौलताबाद अपनी राजधानी लेकर के गया था।
उसके बाद से इसने क्या किया था, फिर जो है सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था। सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन 1330 ईस्वी में किया था, इसने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था। और फोर्थ नंबर पे इसने खुरासान अभियान किया था। खुरासान अभियान जो किया था 1332 से लेकर के 1333 के बीच में जो इसने खुरासान अभियान किया था। तो यहाँ पे अगर हम इसका सही कालक्रम देखें तो इसने सबसे पहले क्या किया, दो आप कर वृद्धि किया, वन आया, फिर राजधानी परिवर्तन किया, फिर इसने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया, फिर जो है खुरासान अभियान। एक तीन दो चार, इसका जो सही जवाब होगा, इसका सही जवाब दोस्तों हो जाएगा सी, इसका सही जवाब। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42, अलाउद्दीन खिलजी के बारे में संबंधित है, बताना है यहाँ पे अलाउद्दीन खिलजी से संबंधित बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। देखिए जो अलाउद्दीन खिलजी है ना, अलाउद्दीन खिलजी खिलजी वंश का शासक, दूसरा शासक था ये और बहुत प्रसिद्ध शासक था अलाउद्दीन खिलजी। तो इसी ने जो है सर्वप्रथम दक्षिण भारत पर आक्रमण किया था, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। इसने सर्वप्रथम जो है दक्षिण भारत पर आक्रमण किया था। और सेकेंड है कि केंद्र में इसने अस्थायी सेना रखी थी। देखिए ये भी बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी ने जो है केंद्र में अस्थायी सेना रखी थी और इनको जो है वो नगद वेतन देना भी प्रारंभ किया था। तो नगद वेतन भी जो प्रारंभ किया था वो अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। थर्ड है इसने बाजार पर बाजार व्यवस्था पुनर्स्थापित किया। देखिए बाजार व्यवस्था ने ना पुनर्स्थापित नहीं किया था, ये गलत है। ये बाजार का जो मूल्य नियंत्रण व्यवस्था था, जो मूल्य नियंत्रण प्रणाली था, मूल्य नियंत्रण प्रणाली, इसको जो इसने लागू किया था, ये ध्यान रखिएगा, मूल्य नियंत्रण प्रणाली को इसने लागू किया था, तो ये थर्ड वाला सही नहीं है। फोर्थ है भूमि की पैमाइश नाप करके कर लगाना इसने जो है प्रारंभ किया था, बिल्कुल करेक्ट है। पहले जो है भूमि पैमाइश करता था, उसके अनुसार जो है वो कर वसूला जाता था वहां का, बिल्कुल करेक्ट है। फिफ्थ है कि घोड़ों को दागने की प्रथा इसने प्रारंभ किया था, ये बिल्कुल करेक्ट है, घोड़ों को दागने की प्रथा। इसके साथ ही साथ जो सैनिकों की हुलिया लिखने की प्रथा थी, जो सैनिकों का हुलिया लिखा जाता था, जैसे आज का आधार कार्ड है ना, उसी आधार कार्ड के जैसे ही उसमें सैनिकों की हुलिया लिखता था ये अलाउद्दीन। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं केवल थर्ड वाला सही नहीं है, वन टू फोर फाइव इसका सही जवाब होगा। तो इसका जो सही जवाब होने वाला है वो हो जाएगा डी, इसका जो है वो सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 43, हुमायूं के संदर्भ में लिखित कथनों पर विचार कीजिए। हुमायूं के संदर्भ में बताना है। तो हुमायूं जो है 1530 ईस्वी में आगरा की गद्दी पर बैठा। देखिए बिल्कुल करेक्ट है, क्यों? क्योंकि हुमायूं का जो शासनकाल रहा है ना वो 1530 से लेकर के 1556 तक रहा है। देखिए हुमायूं जो है ये मुगल शासक है और मुगल वंश की स्थापना कौन करता है? तो देखिए बाबर जो है मुगल वंश की स्थापना करता है। कब करता है? तो 1526 से लेकर के 1530 तक जो है मुगल बाबर जो है वो शासन करता है। इसके बाद से हुमायूं जो है वो गद्दी संभालता है और हुमायूं जो है 1530 से लेकर के 1556 तक, बीच में जहाँ पे ये अभी इसका शेर शाह सूरी के साथ साथ संघर्ष भी होता है, तो बीच में कुछ समय के लिए भागा भी रहता है। मतलब अगर टोटल देखा जाए तो 1530 से लेकर पंद्रह सौ छप्पन तक जो ये शासन करता है। उसके बाद से अकबर का शासनकाल आता है। तो यहाँ पे पहला सही हो गया। सेकंड है पूर्वी भारत का प्रवेश द्वार कहे जाने वाला चुनार दुर्ग पर घेरा डालते समय उसका सामना देखिए शेर खां से हुआ था, बिल्कुल सही है, शेर खां से ही उसका था, जिसको हम लोग कन्नौज का युद्ध कहा जाता है। तो ये सेकंड वाला भी बिल्कुल करेक्ट है, वन एंड टू दोनों ही करेक्ट है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा सी, इसका जो सही जवाब हो जाएगा वन एंड टू दोनों जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन 44 नंबर क्वेश्चन, 44 नंबर क्वेश्चन है कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। तो देखिए यहाँ पे है पहला तालीकोटा का युद्ध। देखिए जो तालीकोटा का युद्ध है ये कब हुआ है? तो ये पंद्रह सौ पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ है। देखिए इसको पाँच से मैच करेंगे। तालीकोटा का युद्ध हुआ है वो पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ है और ये दक्कन सल्तनत और विजयनगर है, ये ध्यान रखिएगा। विजयनगर का जो विभाजन होता है, ये दक्कन जो सल्तनत थी और ये विजयनगर, इन दोनों के बीच में ये जो है ये युद्ध होता है तालीकोटा का, जिसको राजसी तांगड़ी का युद्ध भी कहा जाता है। तो यहाँ पे जो है विजयनगर साम्राज्य का विघटन हो जाता है इस युद्ध में। पानीपत का प्रथम युद्ध, देखिए पानीपत का जो प्रथम युद्ध होता है वो होता है 1526 में, 1526 में होता है और ये किसके बीच होता है? तो ये ध्यान रखिएगा, ये बाबर और जो इब्राहिम लोदी था, बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य जो है वो पानीपत का युद्ध होता है, जिसमें बाबर विजयी होता है और मुगल वंश स्थापित करता है। थर्ड है हल्दी घाटी का युद्ध, जो कि जो हल्दी घाटी का युद्ध है ये होता है 1576 में, 1576 में हल्दी घाटी का युद्ध होता है और ये किसके किसके बीच होता है? तो ध्यान रखिएगा ये महाराणा प्रताप, जो महाराणा प्रताप हैं वर्सेस जो है वो अकबर के बीच में जो है ये हल्दी घाटी का युद्ध होता है। और फोर्थ है चौसा का युद्ध। देखिए जो चौसा का युद्ध होता है ये कब होता है? तो ये होता है पंद्रह सौ उनतालीस में और ये किसके किसके बीच होता है? तो ये हुमायूं और शेरशाह के बीच होता है। तो ये ध्यान रखिएगा हुमायूं वर्सेस जो है वो शेरशाह के बीच जो है ये चौसा का युद्ध होता है। तो इस प्रकार अगर इसका हम मैच देखेंगे तो पाँच एक चार सॉरी पाँच एक तीन दो, तो इसका जो सही जवाब होगा ए, इसका जो है वो सही जवाब हो जाएगा। फिर फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, गैर मुसलमानों से लिया जाने वाला जजिया कर को समाप्त करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? देखिए जो जजिया कर था ये जो एक धार्मिक कर था, ये ध्यान रखिएगा, जजिया कर जो था ये एक धार्मिक कर था और ये गैर मुसलमानों से लिया जाता था और इसको समाप्त करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? तो वो जैन उल आबिदीन था। इसका सही जवाब जो है वो ए हो जाएगा। जैन उल आबिदीन जो है ये कहाँ का शासक था? तो ये भी ध्यान रखिएगा, ये जो है ये कश्मीर का शासक था और ये कश्मीर का मुस्लिम शासक था जिसने जो है वो जजिया कर को समाप्त किया था। जैन उल आबिदीन जो था ये बहुत ही उदार शासक था, इसलिए इसको जो है कश्मीर का अकबर भी कहा जाता है। इसको जो है वो कश्मीर का अकबर भी कहा जाता है। और जैन उल आबिदीन ने क्या किया था, कश्मीर में जो है वो गाय वध पे भी रोक लगा दिया था। जो गौ हत्या होती थी या जो गौवध होता था उस पर भी जो है इसने रोक लगाया था और जजिया को इसने समाप्त भी किया था। तो ये देखिए इसका जो सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा। देखिए अकबर ने भी जजिया को समाप्त किया था, कब किया था? तो पंद्रह में जो है अकबर ने भी जजिया कर को समाप्त किया था, तो ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं question 46 number question. 46 number question, निम्नलिखित में से किसका कथन है? हिंदुओं का यह विश्वास है कि उसके देश जैसा कोई देश नहीं है, उसके राष्ट्र जैसा कोई राष्ट्र नहीं है, उनके राज्यों के समान कोई राज्य नहीं है और उनके विज्ञान के समान कोई विज्ञान नहीं है। ये हिंदुओं का ये विश्वास था। तो ये किसने हिंदुओं के बारे में ये बात बताया है? तो ये बताया है अलबरूनी ने। इसका जो सही जवाब होगा वो भी हो जाएगा अलबरूनी। अलबरूनी किसके साथ आया था भारत? अभी हमने पीछे डिस्कस किया है। तो ये महमूद गजनी के साथ ये जो है भारत आया था और इसकी जो प्रसिद्ध रचना है तहकीक हिंद, तहकीक हिंद जो है इसकी प्रसिद्ध रचना है जिससे हमें भारत के बारे में, उसके प्रशासन के बारे में और साहित्य सभी चीज़ों के बारे में जो हमें जानकारी प्राप्त होती है वो अलबरूनी की जो प्रसिद्ध पुस्तक है तहकीक हिंद उससे मिलती है।
नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं 47 नंबर क्वेश्चन, बोधिसत्व पद्मपाणि, बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र सर्वाधिक प्रसिद्ध है, प्रायः चित्रित जो चित्रकारी है वो कहाँ पे है? तो जो बोधिसत्व पद्मपाणि है ये इनका चित्रकारी हमें कहाँ पे देखने को मिलता है? तो ये चित्रकारी मिलता है अजंता गुफा में। इसका सही जवाब जो है वो ये हो जाएगा, अजंता की गुफाओं में देखने को मिलता है। और ये जो बोधिसत्व पद्मपाणि है ये किस चीज को दर्शाते हैं? तो ये बुद्ध की करुणा को दर्शाते हैं। भी ध्यान रखिएगा, ये बुद्ध की जो है वो करुणा को दर्शाते हैं। पद्मपाणि ये अपने हाथ में कमल का फूल लिए हुए हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो जो वैशाली ही विश्व का पहला गणतंत्र था और इसको किसने स्थापित किया था? तो ये लिच्छवी ने स्थापित किया था। इसका जो सही जवाब होगा वो डी हो जाएगा, लिच्छवी द्वारा स्थापित था ये विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में। नेक्स्ट देखते हैं 49 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शासक वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा जाता है? तो वर्ण व्यवस्था का रक्षक कौन सा शासक कहा जाता है? तो कहा जाता था गौतमी पुत्र सातकर्णी को। इसका सही जवाब जो होगा वो सी हो जाएगा, गौतमी पुत्र सातकर्णी ये सातवाहन वंश से संबंधित हैं। ये अपने माता के नाम पर जो है वो गौतमी पुत्र इनके गौतमी इनकी माता का नाम था, इसीलिए अपने माता का सरनेम लगाते थे। तो ये सातवाहन राजवंश से संबंधित है गौतमीपुत्र सातकर्णी, इनको जो है वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन 50 नंबर क्वेश्चन, ऋग्वेद के कई परिच्छेदों में अघन्या शब्द का संदर्भित है। तो जो ऋग्वेद में हमें अघन्या शब्द देखने को मिलता है किससे संबंधित है? तो ये गाय के लिए है। इसका जो सही जवाब होगा वो सी हो जाएगा, गाय के लिए जो है अघन्या शब्द का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 51, बौद्ध ग्रंथ मिलिंद पन्हो, मिलिंद पन्हो किस हिंद यवन शासक पर प्रकाश डालता है? देखिए बौद्ध ग्रंथ है मिलिंद पन्हो और इसमें किसकी चर्चा मिलती है? तो जो ये मिलिंद पन्हो है, ये पहली चीज तो ध्यान रखिएगा, ये पाली भाषा में रचित है, ये पाली भाषा में रचित ग्रंथ है। और इसमें जो है वो बौद्ध भिक्षु जो नागसेन थे, जो बौद्ध भिक्षु नागसेन है, नागसेन का जो संवाद मिलता है वो मिलता है जो शासक था मिनांडर, नागसेन और मिनांडर का जो है संवाद वो हमें देखने को मिलता है मिलिंद पन्हो में, इसलिए इसका जो सही जवाब होगा वो सी इसका जो है वो सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52, चेदी महाजनपद की राजधानी क्या थी? देखिए जो चेदी महाजनपद की राजधानी थी वो थी शुक्तिमती, इसका सही जवाब जो है वो बी हो जाएगा। इंद्रप्रस्थ किसकी राजधानी थी? तो इंद्रप्रस्थ जो थे वो कुरु महाजनपद की राजधानी थी। कुशीनगर किसकी थी? देखिए कुशीनगर जो थी वो राजधानी थी मल्ल की, जो मल्ल की राजधानी थी वो कुशीनगर थी। नेक्स्ट देखते हैं 53 नंबर क्वेश्चन, गांधार कला किन दो कलाओं का संयोजन है? देखिए गांधार जो कला है जिसमें बुद्ध की बहुत सारी मूर्तियां बनाई गई हैं, जिसका जो प्रमुख क्षेत्र था ये कुषाण शासकों से संबंधित है, ये भी ध्यान रखिए। गांधार कला कुषाण शासक जब आए तो वो गांधार कला को लेकर के आए। इसमें जो है भारतीय, इसमें जो भारत में इसका जो प्रसिद्ध केंद्र था वो था मथुरा और तक्षशिला, ये इसके जो प्रमुख केंद्र थे गांधार मूर्तियों के। तो ये जो मूर्तियां थी इसमें दो संस्कृतियों का संयोजन था, वो दो संस्कृतियां कौन कौन थी? तो हिंद और यूनानी। इसका जो सही जवाब होगा वो भी हो जाएगा हिंद और यूनानी की जो है ये मिश्रित संस्कृतियों की ये मूर्तियां बनती थी। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 54, 54 नंबर क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म के महायान पंथ का विकास किस काल में हुआ है? तो बौद्ध धर्म का जो महायान पंथ है ये विकास कब हुआ है? तो ये कनिष्क शासन काल में हुआ है। इसका जो सही जवाब होगा वो सी हो जाएगा। कनिष्क के शासन काल में जो चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन किया जाता है फर्स्ट एडी में कहाँ पे होता है? तो ये कुंडलवन कश्मीर में होता है। और यहाँ पे जो बौद्ध धर्म था ये हीनयान और महायान दो भागों में जो है ये विभाजित हो जाता है। तो या इसका जो विकास है किसके काल में हुआ? तो कनिष्क के शासन काल में हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 55, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है, सही उत्तर का चयन करना है। तो लोथल, लोथल जो है ये प्राचीन स्थल है, किससे संबंधित है? तो ये जो है संबंधित है सभी हड़प्पा सभ्यता, सभ्यता से, जो सिंधु घाटी सभ्यता थी। तो लोथल जो संबंधित है वो था गोंदीवाड़ा से, तो इसको दो से मैच कर देंगे, गोंदीवाड़ा संबंधित था। कालीबंगा, कालीबंगा से क्या हुआ? तो जूते हुए खेत का साक्ष्य मिला है। धौलावीरा से, तो धौलावीरा में जो है यहाँ से थोड़ा सा देख लीजिएगा, धौलावीरा, धौलावीरा से जो है वो हमें प्राप्त होता है हड़प्पा लिपि के बड़े आकार के दस चिन्हों वाला एक शिलालेख जो है ये कहाँ से प्राप्त होता है? तो ध्यान रखिएगा ये जो है वो धौलावीरा से प्राप्त होता है। और नेक्स्ट है बनावली, बनावली से क्या मिला है? तो ध्यान रखिएगा बनावली से जो है वो मिट्टी के बने हुए हल प्राप्त हुए हैं। तो बनावली से जो है मिट्टी के बने हुए जो हल की प्रतिकृति प्राप्त हुई है वो बनावली से प्राप्त हुई है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो दो एक चार तीन हो जाएगा, तो बीस का जो है वो सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन है 56 नंबर क्वेश्चन, भारत में निम्नलिखित के आने का कालक्रम क्या है? सही कालक्रम बताना है। तो देखिए सबसे पहले क्या है, नगर संस्कृति थी, हड़प्पा सभ्यता को नगर संस्कृति कहा जाता है, नगर संस्कृति थी। उसके बाद से क्या था, उसके बाद से जो है फिर लोहे का हल प्राप्त हुआ। उसके बाद से लोहे के हल के बाद से क्या प्राप्त हुआ, तो लोहे का हल मिला। उसके बाद से जो है आहत मुद्रा सिक्का मिला, फिर सोने के सिक्के आए। तो चार तीन दो एक, तो इसका जो सही जवाब होगा चार तीन दो एक, तो डी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन 57 नंबर क्वेश्चन, वर्ण व्यवस्था से संबंधित पुरुष सूक्त मूलतः पाया जाता है। देखिए हमने पीछे इसका डिस्कस किया था कि जो पुरुष सूक्त है, ये जो ऋग्वेद है हमारा, जब इसका ए हो जाएगा ऋग्वेद, ऋग्वेद के जो दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में जो है वर्ण व्यवस्था की चर्चा मिलती है, जहाँ पे शूद्र की भी चर्चा मिलती है। तो जो चार वर्ण थे, ब्राह्मण था, ब्राह्मण था, क्षत्रिय था, वैश्य था और शूद्र था, इसकी चर्चा जो है हमें ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में मिलती है। नेक्स्ट देखते हैं 58 नंबर क्वेश्चन, प्राचीन भारत में निशाका से जाने जाते थे। तो निशाका क्या था प्राचीन भारत में? निशाका जो था ये स्वर्ण आभूषण था, तो इसका जो सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा। स्वर्ण आभूषणों को जो है निशाका कहा जाता था प्राचीन भारत में। 59 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, ऋग्वेद में उल्लिखित प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के किनारे लड़ा गया? देखिए अभी हमने पीछे डिस्कस किया था जो दस राजाओं का युद्ध है ये ऋग्वेद के सातवें मंडल में हमें मिलता है। आ, और ये किस नदी के किनारे लड़ा गया था? तो ये परुष्णी नदी के किनारे लड़ा गया था। इसका जो सही जवाब है वो ए हो जाएगा, परुष्णी नदी के किनारे जो है वो दस राजाओं का जो दसराग युद्ध है इसकी चर्चा मिलती है।
नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी। उस जनजाति का नाम बताइए जो ऋग्वैदिक आर्यों के पंच जैसे संबंधित नहीं है। देखिए जो ऋग्वैदिक आर्य थे पंचजन, पंचजन में चार जन, पांच जनजातियां आती थी, उसमें कौन कौन आते थे? तो यदु थे, पुरु थे, तुर्वस थे और इसके अलावा अनु और द्रुहु थे। ये भी ध्यान रखिएगा, अनु थे और द्रुहु, अनु और द्रुहु, ये सभी जो है वो ऋग्वैदिक पंचजन से संबंधित थे, परंतु कीकट नहीं थे, इसका सही जवाब जो है वो डी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 61 नंबर क्वेश्चन, ऋग्वेद में उल्लिखित यव शब्द किस कृषि उत्पाद हेतु है? देखिए यव जो संबंधित है ऋग्वेद में, ये जौ से संबंधित है, इसलिए सही जवाब जो है वो ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 62 नंबर क्वेश्चन, सत्यकाम जाबाला, सत्यकाम जाबाल की कथा जो अनब्याही मां होने के लांछन को चुनौती देती है, ये उल्लिखित है। देखिए जो सत्यकाम जाबाल की कथा है, जो एक अनब्याही अनब्याही माँ से पैदा हुए थे सत्यकाम जाबाला, तो इनकी जो चुनौती देने के लिए जो इनकी जो बात किया गया है वो कौन से उपनिषद में किया गया है? तो ये किया गया है छांदोग्य उपनिषद में। इसका जो सही जवाब होगा वो सी हो जाएगा, छांदोग्य उपनिषद में जो है वो सत्यकाम जाबाला की कथा मिलती है। नेक्स्ट देखते हैं third sixty three number question, Rigveda कालीन आर्यों और सिंधु घाटी के लोगों की संस्कृति के बीच अंतर के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन जो है वो सत्य है, ये बताना यहाँ पे। देखिए ऋग्वेद से संबंधित है और सिंधु घाटी से संबंधित है, यहाँ पे दोनों की तुलना करना है, देखना है। तो पहला है कि ऋग्वेद कालीन आर्य जो है वो कवच और शस्त्राड़ जिसको हेलमेट कहा जाता था उसका उपयोग करते थे, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग इनके उपयोग का कोई साक्ष्य नहीं मिलता। देखिए बिल्कुल करेक्ट है, क्यों? क्योंकि जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे वहां पे कहीं भी युद्ध से संबंधित साक्ष्य हमें नहीं प्राप्त होते हैं कि उन्होंने कोई युद्ध किया था, क्योंकि वो लोग बहुत ही आ, कहा जाता है एक तरीके से वो बिजनेस आधारित अर्थव्यवस्था थी। और परंतु जो आर्य लोग थे, जो ऋग्वैदिक में हमें आर्यों की जानकारी मिलती है, और ये जो है ये कवच, हेलमेट, ये सारी चीजों से घोड़े भी यही लेकर के आए, तो इनकी जो जानकारी मिलती है वो ऋग्वैदिक आर्यों में पता चलता है कि ये लोग थोड़ा लड़ाकू जाति के थे। तो ये बिल्कुल करेक्ट है पहला। सेकंड है कि ऋग्वेद कालीन आर्यों को स्वर्ण, चांदी और ताम्र का ज्ञान था, जबकि सिंधु घाटी लोगों को केवल ताम्र और लोहे का ज्ञान था। देखिए ये गलत हो गया, क्यों? क्योंकि लोहा जो है ना ये सिंधु घाटी सभ्यता में नहीं था, लोहा का आया ही है उत्तर वैदिक काल। उत्तर वैदिक काल जब महाजनपदों की स्थापित होते हैं उस समय जो है लोहे की जानकारी होती है। हड़प्पा सभ्यता के लोगों को जो है लोहे की जानकारी नहीं थी, इस वजह से सेकंड गलत हो जाएगा। थर्ड है कि ऋग्वेद कालीन आर्यों ने घोड़े को पालतू बना लिया था, जबकि इस बात का कोई साक्ष्य नहीं कि सिंधु घाटी के लोगों को घोड़े जैसे पशु को, को जानते थे। देखिए ये भी गलत हो गया, क्यों? क्योंकि जो हड़प्पा सभ्यता का सुतकांगेडोर जो स्थल है वहां से हमें जो है घोड़े की हड्डियां मिली हुई हैं, तो उन्हें घोड़े की जानकारी थी, जबकि यहाँ पे कह रहा उनको कोई जानकारी नहीं थी, इसलिए गलत हो गया। यहाँ पे केवल एक ही कथन सही है, इसका जो सही जवाब होगा वो केवल एक जो है वो सही है, इसका ये सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 64 नंबर क्वेश्चन लिखिए, चार स्थानों में हुई बौद्ध संगीतियों का सही कालक्रम नीचे दिया हुआ है, बताना। देखिए हमने पीछे भी चारों बौद्ध संगीतियों का जो है क्रम देख लिया है। पहली संगति जो कहाँ पे होती है तो राजगृह में होती है। किसके शासनकाल में होती है? तो अजातशत्रु के शासनकाल में होती है। सेकंड जो होती है वो वैशाली में होती है। किसके शासनकाल में होती है? तो कालाशोक के शासनकाल में होती है। थर्ड जो होती है वो पाटलिपुत्र में होती है अशोक के शासनकाल में। और पांचवा जो होता है वो कुंडलवन कश्मीर कनिष्क के शासनकाल में होता है। दो, दो एक चार तीन, तो इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा डी, इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं question 65 number question, sir Edwin Arnold की पुस्तक, सर एडविन अर्नाल्ड की पुस्तक है the light of Asia, the light of the Asia आधारित है। देखिए जो the light of the Asia जो पुस्तक आधारित है ये जो है इसमें बुद्ध की जीवन चरित्र का वर्णन किया हुआ है और ये आधारित है ललित विस्तार पर। इसका जो सही जवाब होगा वो बी हो जाएगा। और ये पुस्तक किसकी है तो सर एडविन अर्नाल्ड की है, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन 66 नंबर क्वेश्चन, बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदाय में सर्वाधिक मौलिक अंतर निम्नलिखित में से कौन सा है? देखिए इसमें जो सर्वाधिक मौलिक अंतर है वो है कि देवी देवताओं की पूजा से संबंधित। इसका सही जवाब जो है वो सी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए जो महायान था, महायान और हीनयान, हीनयान तो इसका ओरिजिनली था जो बुद्ध को ही जो है मानते हैं, और जब यहाँ पे जब महायान आता है तो महायान ये मान लेता है जो बुद्ध सत्य की कॉन्सेप्ट आता है वो महायान में ही आता है। तो यहाँ पे बुद्ध को जो है एक देवी देवता के तरीके से पूजन पूजन प्रारंभ कर देते हैं ये लोग महायान वाले। तो इनका जो मेन अंतर है वो देवी देवताओं की पूजा से संबंधित है, मतलब बुद्ध को जो है ये ईश्वर की कैटेगरी में मान लेते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन 67 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म जो है वो सही सुमेलित है? तो लोथल, लोथल किसके लिए प्रसिद्ध है? तो लोथल जो था वो प्राचीन गोदीवाड़ा क्षेत्र था। सारनाथ, सारनाथ में क्या था? तो बुद्ध ने प्रथम धर्मोपदेश दिया था जिसको महाधर्म चक्र प्रवर्तन कहते हैं। राजगीर, राजगीर किससे संबंधित है? तो राजगीर में जो है अशोक का देखिए शीर्ष स्तंभ, देखिए जो अशोक का शीर्ष स्तंभ है ना ये राजगीर में नहीं है, गलत हो गया, ये सारनाथ में है। और नालंदा तो ये बौद्ध अधिगम का महान पीठ था, तो यहाँ पे कौन सा सही सुमेलित है? तो हम यहाँ पे देख रहे हैं एक दो चार सही सुमेलित है, इसका जो सही जवाब होगा वो सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? तो जब जैन धर्म में किसी को पूर्ण ज्ञान प्राप्त होता है तो उसको कैवल्य कहा जाता है, इसलिए इसका सही जवाब जो है वो सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन, जैन धर्म के अनुसार सृष्टि की रचना एवं पालन पोषण कौन करता है? देखिए जो जैन धर्म के साथ जो सृष्टि की रचना हुआ है उसका पालन पोषण हुआ है वो जो है एक वो सार्वभौमिक विधान से हुआ है, इसलिए इसका जो सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा। जैन लोग कहते हैं कि एक सार्वभौमिक विधान है जिसके अनुसार जो है वो सृष्टि की रचना होती है और सृष्टि उसी अनुसार जो है वो चलती है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सेवेंटी नंबर क्वेश्चन, महावीर का प्रथम अनुयायी कौन था? तो महावीर का जो प्रथम अनुयायी था वो जामाली था, इनका दामाद था, सही जवाब जो है इसका ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं question seventy one number question, seventy one number question है विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? देखिए ये क्वेश्चन रिपीटेड हो गया, अभी हमने पीछे भी देखा था, तो ये लिच्छवियों ने स्थापित किया था, डी इसका सही जवाब हो जाएगा। सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक बौद्ध ग्रंथ सोलह महाजनपदों का उल्लेख करता है? देखिए जो सोलह महाजनपद है इसका जो उल्लेख मिलता है वो हमें अंगुत्तर निकाय में मिलता है, इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो ए हो जाएगा। अंगुत्तर निकाय में जो है वो सोलह महाजनपदों की जानकारी हमें प्राप्त होती है।
नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं 73 नंबर क्वेश्चन, पत्थर पर प्राचीनतम शिलालेख किस भाषा में थे? जो पत्थर पर प्राचीनतम शिलालेख थे वो प्राकृत भाषा के थे, इसका सही जवाब जो है वो सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 74 नंबर क्वेश्चन, शूद्रक द्वारा लिखी हुई प्राचीन भारतीय पुस्तक मृच्छकटिकम का विषय क्या था? देखिए जो मृच्छकटिकम पुस्तक है इसको किसने लिखा? तो शूद्रक ने लिखा है। और ये किस विषय पर आधारित है? तो इसमें एक धनी व्यापारी और एक गणिका की पुत्री की प्रेम गाथा, इसलिए इसका जो सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा। देखिए समुद्रगुप्त के सैन्य अभियान तथा शौर्य पूर्ण जो कार्य है इसका वर्णन हमें प्रयाग प्रशस्ति में मिलता है, प्रयाग प्रशस्ति में मिलता है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि प्रयाग प्रशस्ति जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है और किस भाषा में ये लिखी गई है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 75, चीनी यात्री ह्वेन सांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? देखिए ह्वेन सांग अभी हमने पीछे देखा था, ये हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आता है और ये कहाँ पे अध्ययन किया था? तो इसने अध्ययन किया था जो है वो नालंदा में। इसका जो सही जवाब होगा वो डी हो जाएगा, नालंदा में इसने अध्ययन किया था। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 76, प्राचीन संस्कृत ग्रंथों में प्राप्त यवन प्रिय शब्द किसके लिए था? तो जो यवन प्रिय शब्द था ये काली मिर्च के लिए होता था प्राचीन भारत में, तो इसका सही, सही जवाब होगा वो डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 77, तुम्हारा अधिकार कर्म पर है, फल की प्राप्ति पर नहीं, यह निम्न में से किस ग्रंथ में कहा गया है? तो तुम्हारा अधिकार जो है वो कर्म पर है, यानी कर्म करो, फल की प्राप्ति की चिंता मत करो, ये गीता से संबंधित है, सही जवाब इसका जो है वो सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन 78 नंबर क्वेश्चन, गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? अभी हमने देखा जो दिल्ली सल्तनत था उसमें सबसे पहला वंश गुलाम वंश था। गुलाम वंश जो है 1206 से लेकर के 1290 इसके बीच जो है वो गुलाम वंश है। और इसकी स्थापना किसने किया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। इसका सही जवाब जो है वो डी हो जाएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो 1206 से लेकर के 1210 तक जो है वो शासन करता है कुतुबुद्दीन ऐबक। इसका जो सही जवाब होगा वो डी हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 79, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और अलाउद्दीन खिलजी से संबंधित है, बताना है कौन सा स्टेटमेंट। तो उसने कृष्ट जमीनों की पैमाइश के बाद जमीन की मालगुजारी वसूला था, तो बिल्कुल करेक्ट है। उसने पहले जो है जमीनों की पैमाइश किया था, उसके बाद ही उस पर जो है टैक्स लगाया था। उसने लगान व्यवस्था को अपनी पूरी सल्तनत में लागू किया था। देखिए ये गलत है, उसकी जो लगान व्यवस्था थी उसके पूरी सल्तनत में लागू नहीं थी। तो सेकंड वाला यहाँ पे जो है वो गलत हो गया। फर्स्ट यहाँ पे सही है, और भी स्टेटमेंट है क्या देख लेते हैं। और थर्ड है कि उसने प्रांतों के गवर्नरों के अधिकारों को समाप्त किया था, तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके जो प्रांत के जो गवर्नर थे, जो खुद मुकद्दम चौधरी थे, उनके जो अधिकार होते थे उसको इसने समाप्त किया था। तो यहाँ पे पहला और तीसरा जो है वो सही है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 80, दिल्ली के किस मुस्लिम शासक के निधन पर एक इतिहासकार ने कहा राजा को प्रजा से मुक्ति मिली व उन्हें राजा से। देखिए ये प्रसिद्ध जो स्टेटमेंट है ये कहा गया है मोहम्मद बिन तुगलक से, तुगलक के लिए, इसका सही जवाब जो है वो बी हो जाएगा। और ये किसने कहा है? तो ये बदायूनी ने कहा है, तो भी ध्यान रखिएगा ये बदायूनी का स्टेटमेंट है। बदायूनी ने जो है वो कहा था तो मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु पे कि राजा को प्रजा से मुक्ति मिल गई और प्रजा को जो है वो राजा से। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 81, सर्वप्रथम लोक निर्माण विभाग की स्थापना किसने किया था? देखिए जो सर्वप्रथम लोक निर्माण विभाग की स्थापना किया था वो किया था फिरोज शाह तुगलक ने। इसका जो सही जवाब होगा वो डी हो जाएगा। फिरोज शाह तुगलक ने जो है वो लोक निर्माण विभाग की स्थापना किया था।
देखिए यहाँ पे अन्य ऑप्शन को भी चेक कर लेते हैं। बलबन, बलबन ने क्या किया था? बलबन जो है वो एक सैन्य विभाग की स्थापना किया था, सैन्य विभाग की स्थापना किया था।
और इल्तुतमिश ने क्या किया किया था? इल्तुतमिश ने तुर्का ने चहलगामी, जिसको चालीसा कहा जाता था, इसकी स्थापना किया था। और अलाउद्दीन खिलजी ने किसका किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने जो है ये मूल्य नियंत्रण स्थापित किया था बाजार में, सैनिकों के लिए जो है वो हुलिया प्रथा प्रारंभ किया था, घोड़े की जो है दाग प्रथा प्रारंभ किया था। तो ये सभी जो है वो अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 82, हदीस है, हदीस किससे संबंधित है? तो हदीस जो है, हदीस का जो संबंध है वो ध्यान रखिएगा, ये जो इस्लाम के संस्थापक पैगंबर मोहम्मद थे, उनके द्वारा जो कही गई बातें हैं और उनके द्वारा जो किए गए कार्य हैं, उनका जो संकलन है वो हमें हदीस में देखने को मिलता है। तो यहाँ पे ऑप्शन में कहीं भी नहीं लिखा है, इसलिए इसका जो सही जवाब होगा वो डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। क्योंकि हदीस क्या है, हदीस जो इस्लाम धर्म के जो संस्थापक थे पैगंबर मोहम्मद, उनके द्वारा जो भी बातें कही गई हैं, उनके द्वारा जो भी कार्य किए गए हैं, उनका एक संकलन है, उसी को हदीस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 83, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना से उत्तर का चयन करना है। तो अकबर, अकबर की जो कर, कर विभाग था उसको आईने दहसाला कहा जाता था, तो जो कर वसूला जाता था, तो ये अकबर से संबंधित है। मोहम्मद तुगलक, मोहम्मद जो तुगलक था वो प्रतीक मुद्रा का प्रचलन किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने, इसको चार से मैच करेंगे। इल्तुतमिश, इल्तुतमिश का भी हमने देखा, तो तुर्कान है चहलगामी, इसको चहलगामी, चहलगानी अमीर कहा जाता था, इसको दो से मैच कर देंगे। और शेरशाह, शेरशाह ने जो सड़क का निर्माण करा था उसको सड़क आजम कहा जाता था। तो इसको जो हम मैच करेंगे तो तीन चार दो एक, तो इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा तीन चार दो एक, बी इसका जो है सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन है 84 नंबर क्वेश्चन, अबुल फजल की मृत्यु किन कारणों से हुई थी? तो अबुल फजल, अबुल फजल किसने रचना किया था, अभी हमने पीछे देखा अकबरनामा, जो अकबरनामा, अकबरनामा के जो लेखक हैं वो अबुल फजल हैं और इनकी जो हत्या हुआ था ये करवा दिया था शहजादा सलीम ने। इसका जो सही जवाब होगा वो ये हो जाएगा, शहजादा सलीम के षड्यंत्र का शिकार बन जाते हैं। शहजादा सलीम है, इन्हीं का आगे चल के जो नाम होता है वो जहांगीर, ध्यान रखिएगा, ये आगे चल के जो है जहांगीर के नाम से शासन करते हैं। तो इनके षड्यंत्र का जो है शिकार हो जाते हैं, जो बुंदेला शासक थे उन्होंने जो है अबुल फजल की हत्या कर दिया था। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 85, किस मुगल सेनापति के साथ शिवाजी ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किया था? देखिए जो पुरंदर की संधि हुआ था ये मुगल और शिवाजी के बीच हुआ था। मुगलों में कौन था उस समय? तो औरंगजेब, ध्यान रखिएगा, औरंगजेब, औरंगजेब के समय में था। और औरंगजेब की तरफ से जो साइन किया था वो वो थे जय सिंह। तो सही जवाब जो है उसका बी हो जाएगा, जय सिंह और शिवाजी के मध्य जो है सोलह सौ पैंसठ की जो पुरंदर की संधि थी उस पर हस्ताक्षर किए गए थे। Next question, question number 86, 86 number question है, किस वेद में सबसे प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में जानकारी दी गई है? किस वेद में सबसे प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति, तो किस वेद में जानकारी मिलती है? तो वो मिलती है ऋग्वेद में। इसका जो सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा, ऋग्वेद में मिलती है। नेक्स्ट देखते हैं 87 नंबर क्वेश्चन, ऋग्वेद को डैश पुस्तकों या मंडलों में विभाजित किया जाता है। अभी हमने पीछे देखा था ऋग्वेद में टोटल कितने मंडल हैं, तो टोटल जो है वो दस मंडल है। इसका जो सही जवाब होगा वो डी हो जाएगा। ऋग्वेद में जो है टोटल दस मंडल हैं, एक हजार अट्ठाईस जो है वो इसमें सूक्त हैं। नेक्स्ट देखते हैं 88 नंबर क्वेश्चन, ऋग्वेद में ऋषि विश्वामित्र और देवी के रूप में पूजी जाने वाली दो नदियों के बीच संवाद के रूप में एक ऋचा है, ये कौन सी नदियां हैं? देखिए जो विश्वामित्र और देवी के एक जो नदी है, नदियों के बीच में संवाद है, तो कौन सी नदियों, नदियां हैं जिनके बीच में संवाद है जिसको विश्वामित्र ने किया है, तो वो है ब्यास और सतलुज नदी। इसका जो सही जवाब होगा वो डी हो जाएगा, ब्यास और सतलुज नदी के बीच में जो है वो संवाद है, ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 89, निम्नलिखित कथनों पर दर्शन के चार्वाक सिद्धांत के संबंध में विचार करना है। तो देखिए इसे दर्शन का लोकायत सिद्धांत के रूप में भी जाना जाता है, बिल्कुल करेक्ट है। जो चार्वाक सिद्धांत है उसको लोकायत सिद्धांत के रूप में भी जानते हैं। सेकेंड है कि इसने भगवान या किसी अन्य ईश्वरीय पैगंबर मसीहा के अस्तित्व को नकार दिया, तो बिल्कुल करेक्ट है। जो चार्वाकी होते हैं, जो चार्वाक दर्शन के मानने वाले लोग होते हैं, वो किसी भी अद्वितीय जो सत्ता होती है, जो ईश्वरीय सत्ता होती है, पैगंबर मसीहा, वो किसी भी चीज में बिलीव नहीं करते हैं, उनकी सत्ता को ये लोग नकार देते हैं। थर्ड है कि यह भारतीय दर्शन का एक रूढ़िवादी सिद्धांत है। देखिए ये भी बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। तो यहाँ पे तीनों स्टेटमेंट जो है करेक्ट, इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा सी, इसका सही जवाब सभी तीनों ही कथन जो है वो सही है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन है 90 नंबर क्वेश्चन, प्राचीन भारतीय दर्शन के संदर्भ में लिखित कथनों पर विचार करना है। तो सांख्य को सबसे पुरानी दार्शनिक परंपरा माना जाता है, देखिए बिल्कुल करेक्ट है। सांख्य जो है वो सबसे पुरानी दार्शनिक सभा है, परंपरा है दार्शनिकों की। और सांख्य के जो प्रवर्तक हैं, सांख्य के जो प्रवर्तक हैं वो कौन है, तो कपिल मुनि है, ये भी ध्यान रखिएगा। कपिल मुनि, कपिल मुनि को जो है वो सांख्य दर्शन का प्रवर्तक माना जाता है। सेकंड है अद्वैत वेदांत का आधार संख्या सांख्य विचारधारा से है, देखिए ये भी बिल्कुल करेक्ट है। जो अद्वैत वेदांत है उसका आधार जो है वो सांख्य विचारधारा से है। थर्ड है सांख्य जो है वो अनंत संख्या में समान लेकिन अलग-अलग पुरुषों के अस्तित्व को मानता है, जिसमें कोई भी अन्य से जो है वो श्रेष्ठ नहीं है। तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पे तीनों स्टेटमेंट करेक्ट, इसका जो सही जवाब होगा वो सी हो जाएगा। सभी तीनों कथन जो है वो सत्य हैं। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन है 91 नंबर क्वेश्चन, वैशेषिक दर्शन के संबंध में कथनों पर विचार करना है। तो वैशेषिक दर्शन, तो देखिए यह ब्रह्मांड की भौतिकता में विश्वास करता है, इसे यथार्थवादी और वस्तुनिष्ठ दर्शन के रूप में माना जाता है जो इसको नियंत्रित करता है। तो बिल्कुल करेक्ट है। ये देखिए जो वैशेषिक दर्शन है ये ब्रह्मांड की भौतिकता में विश्वास करता है और ये यथार्थवादी और वस्तुनिष्ठ दर्शन के रूप में इसको माना जाता है। पहला सेकंड है कणाद, जिसे वैशेषिक दर्शन, दर्शन को नियंत्रित करने वाला मूल पाठ भी लिखा था, को व्यापक रूप से दर्शन का जो है वो संस्थापक माना जाता था। बिल्कुल करेक्ट है। जो वैश्विक वैशेषिक दर्शन है इसके जो संस्थापक हैं वो ऋषि कणाद हैं। थर्ड है कि यह वैज्ञानिक दृष्टिकोण का अनुसरण करता है, तो बिल्कुल करेक्ट है। जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण का अनुसरण करता है वो है वैशेषिक दर्शन। तो यहाँ पे भी तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो सी हो जाएगा। सभी तीनों कथन जो है वो सत्य हैं। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं 92 नंबर क्वेश्चन। 92 नंबर क्वेश्चन है महर्षि गौतम किस भारतीय दर्शन शास्त्र से जुड़े हुए हैं? तो गौतम किस भारतीय दर्शन से जुड़े हुए हैं? तो ये जो है वो न्याय से जुड़े हुए हैं। इसका सही जवाब जो है वो सी हो जाएगा, न्याय से जुड़े हुए हैं। सांख्य से भी हमने देखा कपिल, योग से पतंजलि हैं और वैशेषिक से कौन है? तो कणाद है।
नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 93। एक प्रारंभिक भारतीय दर्शन के अनुसार सब कुछ मूल तत्वों से बना है। तो प्रारंभिक जो भारतीय दर्शन है उसके अनुसार जो है सभी कुछ जो है कितने मूल तत्वों से बना हुआ है, तो वो है पांच। पांच भौतिक मूल तत्व हैं, कौन कौन से हैं ये भी ध्यान रखिएगा। जल है, अग्नि है, वायु है, पृथ्वी है, आकाश है। इसी से इसको पंच महाभूत कहा जाता है। इसे जो भी रचना हुई है भौतिक चीजों की, इन्हीं से हुई है। नेक्स्ट देखते हैं 94 नंबर क्वेश्चन, भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युगों पर विचार करना है और कितने युग्म सुमेलित हैं ये बताना है। तो आर्यदेव, आर्यदेव किससे संबंधित है? तो आर्यदेव का जो संबंध है देखिए बौद्ध विद्वान थे ये, जैन से संबंधित नहीं थे, तो ये गलत हो जाएगा। दिंगनाथ, देखिए दिंगनाथ है, ये भी एक बौद्ध विद्वान थे, ये भी ध्यान रखिएगा। और नाथ मुनि जो थे ये वैष्णव विद्वान थे। तो यहाँ पे हम देखते हैं केवल दो ही जो है युग्म सही सुमेलित है, इसका जो सही जवाब होगा वो सी हो जाएगा, केवल दो युग्म जो है वो सुमेलित हैं। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट है क्वेश्चन 95 नंबर क्वेश्चन, जैन धर्म के संबंध में लिखित कथनों पर विचार करना है। तो पहला है कि जैन धर्म तीर्थंकरों की अवधारणा को प्रबुद्ध शिक्षकों के रूप में मानता है जो मुक्ति का मार्ग प्रदर्शित करने में सहायता करते हैं। तो देखिए ये बिल्कुल जो है वो करेक्ट स्टेटमेंट है। सेकंड है जैन धर्म का अंतिम लक्ष्य मोक्ष प्राप्त करना जो पुनर्जन्म के चक्र से आत्मा की मुक्ति है। तो बिल्कुल सही बात है, ये भी जैन धर्म का जो अंतिम लक्ष्य है वो मोक्ष की प्राप्ति है। थर्ड है जैन धर्म की सभी जीवित प्राणियों के प्रति अहिंसा या अपरिग्रह की अवधारणा पर जोर देता है। तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो सी हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक जो है वो सत्य है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन हम लोग। नेक्स्ट है क्वेश्चन, क्वेश्चन है 96 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन तीसरे जैन तीर्थंकर थे? तो तीसरे जैन तीर्थंकर बताना यहाँ पे कौन थे? तो देखिए जो ऋषभनाथ थे, ऋषभनाथ जो हैं ये पहले जैन तीर्थंकर थे, पहले जैन तीर्थंकर थे। और इनका जो है वो आ, संकेत किससे मिलता है? तो ये वृषभ, जिसको बैल कहते हैं। और अजीतनाथ जो थे, अजीतनाथ जो है वो सेकंड जैन तीर्थंकर थे और इनका संकेत है तो हाथी है। और संभवनाथ जो है वो थर्ड तीर्थंकर थे, ये थर्ड थे और इनका जो संकेत है वो है घोड़ा। और क्वेश्चन में तीसरा ही पूछा है तो इसलिए इसका सही जवाब जो है वो सी हो जाएगा। संभवनाथ जो है तीसरे जैन तीर्थंकर थे। सुमितनाथ, देखिए सुमितनाथ जो है ये पांचवें जैन तीर्थंकर थे और इनका जो संकेत था वो था चकवा। और जो महावीर हैं तो महावीर जो थे वो चौबीसवें तीर्थंकर थे और इनका जो संकेत था वो था सिंह, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं 97 नंबर क्वेश्चन, प्रथम जैन सभा का आयोजन कहाँ किया गया था? देखिए जो प्रथम जैन सभा आयोजित की गई थी कहाँ पे? तो प्रथम जैन सभा का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ था, इसका सही जवाब जो है वो ए हो जाएगा। पाटलिपुत्र में हुआ था, कब हुआ था? तो ये 300 बीसी में हुआ था। और उस समय शासक कौन था? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य के समय में ये हुआ था। और उस समय जो इसके अध्यक्ष थे, जो उस समय जो है वो प्रथम जैन सभा के अध्यक्ष थे वो स्थूलभद्र थे।
स्थूलभद्र थे। और यहीं पे जो है वो जैन धर्म का क्या होता है, विभाजन हो जाता है। यहीं पे जो जैन धर्म जो विभाजित हो जाता है दिगंबर और श्वेतांबर, तो ये भी ध्यान रखिएगा। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 98 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ का प्रतीक है? तो पार्श्वनाथ का प्रतीक संकेत क्या है? तो ये है सर्प। इसका सही जवाब जो है वो सी हो जाएगा। बैल अभी हमने देखा किसका है, तो ये जो है ऋषभदेव का है। शेर किसका है? तो चौबीसवें जो महातीर्थंकर थे महावीर, उनका है। नेक्स्ट देखते हैं 99 नंबर क्वेश्चन, भगवान महावीर ने मोक्ष कहाँ प्राप्त किया था? तो भगवान महावीर को कैवल्य की प्राप्ति कहाँ पे हुई थी? तो इनको कैवल्य की प्राप्ति हुई थी पावापुरी बिहार में। इसका सही जवाब जो है वो बी हो जाएगा। पावापुरी बिहार में हुआ था। बहत्तर वर्ष की उम्र में इनको जो है प्राप्त कैवल्य की प्राप्ति होती है और 527 बीसी में जो है ये अपना शरीर छोड़ देते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, और ये लास्ट क्वेश्चन है इस टेस्ट का। भारत के व्यक्तित्व की रचना कौन करता है? तो भारत के जो व्यक्तित्व इसकी रचना कौन करता है? तो संस्कार, संस्कारों से जो है व्यक्तित्व की पहचान होती है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो बी हो जाएगा। और इसी के साथ जो है ये हंड्रेड क्वेश्चन वाला टेस्ट हमारा कंप्लीट होता है, हिस्ट्री का टेस्ट था। मिलेंगे अपने नेक्स्ट टेस्ट में हम। दोस्तों अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही है तो प्लीज़ प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियोस को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसको अपने फ्रेंड्स लोगों में शेयर करिए। और आप जितना अधिक से अधिक इस टेस्ट को लगाएंगे उतना ही आपका बेनिफिट होगा, आपकी जो है तैयारी उतनी ही मजबूत होगी। तो प्लीज़ आप मिस मत करिएगा, टेस्ट को ज़रूर देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा। देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।